हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं करी दिया कि हमने प्रूटो कॉड़ा है तो पिरा बचाई चाहे है सफाई देने के लिए देखिये मिस्टर प्रद्यूम हमारी आप से कोई परस्नल दुश्मनी नहीं है हम जो भी कह रहे हैं साक्षे के आधार पर करें है सारम सहु पिछले 20 साल से CID में काम कर देखिय कोई भीदवाओ नहीं किया है यहां तक कि CID के लिए हम लोगों घुर ही बहा है लेकि हम आपकी बात को समझते हैं, लेकिन नियमों का पालन करना भी जरूरी होता है, यह तो आप जानते हैं हमेशा नियमों पर बरोसा नहीं किया जा सकता है, सर, हमारा कामी कुछ ऐसा है, सिच्वेशन के हिसाब से में उसी समय तुरन डिसीजन लेना पड़ता है और जहां तक डिया के केस का सवाल है, प्रोटोकॉल तोगने के जरूरत भी वजय ती, सर डिया एक जावाज C.I.D. ओफिसर है, सर, सिच्वेशन के लिए कुछ भी कर सकता है हमें इसे ऐसे नहीं चोड़ सकते थे इसके बावजूत प्रोटोकॉल तोड़ी है, तब जो भी सरदा देंगे, हमें मन्दूर है लेकिए, हम लोग आपकी बात से सहमत हैं लेकिन नियम तो आपने तोड़े है और नियम तो फॉलो करने के लिए ही होते हैं और आप लोग कानून से उच्छे नहीं हैं इसलिए हम लोगों ने फैसला लिया है कि आप लोगों की टीम को तोड़ा नहीं जाएगा आप लोग कंटिन्यू कर सकते हैं लेके आज से आप लोगों को मॉनिटर किया जाएगा आपके सभी केसिस को एक सूपरवाइजिंग ओफिसर मॉनिटर करेगी जिसे हमने नियुक्त किया है सब यह है कि आपके केसिस की जो भी अक्टिविटी होगी आज से शीतल हमें बताएंगे और आपके केसिस की सारी जानकारी रखने का पूरा अधिकार है शीतल को आप लोगों की टीम आगे रहेगी या नहीं रहेगी यह भी हम शीतल जी की रिपोर्ट आने के बाद ही नहीं लेंगे देखिया आज तक आप लोगों ने जो चाहा वो किया लेकिन अब सिचुएशन बदल चुकी है अब से आपको अपने हर केस में शीतल को इंवाल्व करना पड़ेगा नहीं गड़ेग लेडर elles तक आप vengeance अबसे नहीं टोग्स कर दो कर दो देखिए, मेरे काम करने का तरीका कुछ आलग है और आप लोगों को लेरे तरीकों को फॉलो करना होगा तो मिला कि आप या कहना चाहती है कि आप से आप हमारी बॉस है ने ते I don't like the word boss boss कहना उचिती होगा देखिए, मैं यहां पर आई हो आप के केस्स को smoothly हैंडिल करने और चाहूंगी कि इसमें डिसिजिएन मेरा फाइन है देखिए, प्लीज नाराज होने की कोई ज़रोती है क्योंकि मैं बस ओर्रॉस फॉलो कर दी हूँ इसमें तो साफ साफ लिखा है कि आज के बाद जो भी केस की इंविस्टिकेशन आप लोग करेंगे वो मेरे देख रहे होंगे आपको मुझे लूप में रखना होगा और हर एक इंवेस्टिकेशन केस की रिपोर्ट आपको मुझे देनी होगी आपको मुझे देनी होगी आपको मुझे देनी होगी आपको मुझे देनी होगी इसमें ये भी लिखा है कि किसी भी सस्पेक के साथ कोई भी फिजिकल बाइलेंस करनी से पहलें, आपको मुझे बुछना होगा. रिष्या. अलो, ये सिर्वीज प्रद्युवन. अच्छा? टीक है, हम लोग आपके हैं. ओके. दो दो खून होगे हैं, हमें निकलना होगा. टीक्ते जल्दी निकलेंगे आपके फाइंड आपके करेंगे कि वो कॉल फ्रॉड है की नहीं, सच मुल्ची है, मुर्ल हुए है की नहीं, ऐसे निकलेंगे? शीतर जी आपसे बात करके अच्छा लगा, लेकिन दर असल बात की है की दो दो खून होगे, इसले इन्वेस्टिकेशन की जाना होगा, हाँ, आपको हम सब रिपोर्ट्स भीच देंगे, आपको लूप में यो रखना है, लेस्गो. कहा हुए, खून होगे? पताने है. पताने हिए, किया मतलँ? आपको और भून करके बोला था के खून हो जहां यापए. तो दो खून होए. इसलिए मैंने आप लोगों को बुलाया तो खून हो यह तो फिर खून होए कहाँ लाचे कहा है पता मिया सर्थ मैंने सरफ सुना क्या सुना तुमने चीखने चिलाने की आवाज नहीं मैंने सब कुछ सुना देखा भी है बड़ मैं वहाँ थी नहीं अरच बुलाजा चुझे अरब इस तरह की बाते करें यह एदम सपना नहीं है मैंने खून होते वए देखा है कब रहा कैसे यह नहीं पता क्यु कि मैं बहाँ थी यह नहीं जब आप वाँ पर थीने तो आप आप आपने यह खून होते वए कैसे देख लिया इस ट्यून से. इस बीट में बहुत बारिश हो रही है. आसपास पेड़ है और एक तूटी हुई बोट भी है. यह ड्रम्स पे कोई उस आदमी को घसीट रहा है. यह वाली बीट पे वो आदमी उसे उस पत्तर से वार पे वार किया जा रहा है. Ania? तुमने इस सब देखे लिया, खोन हो गाए. एक फिसम्हा और मीजिक का कहीं है. Ania, इसलो ने नहीं किये। अट्मने शोचा होगा कॉगा गैस किया होगा? इस और गैस नहीं किया है. इस म्यूजिक में मजे देख करा है. पर आनिया म्यूजिक में खून होते हुए कैसे दिख सकता है। मैम, आनिया बीमार इसलिए इस तरह की बात कर रही है। क्या मैं? सर, मेरा नाम लट्था है, मैं यहां की मेट्रिन हूँ। मैं आनिया को बच्पन से जानती हूँ, जब से यह और्फ़नेज में आई है। क्या बीमारी है आनिया को? सर, इसे सनेथिस्या है। सनेथिस्या? मैम, यही कंडिशन है। नॉर्मल कंडिशन में इंसान को मुजिक सुनाई देता है। लेकिन यह कंडिशन में इंसान मुजिक संते संते वीजल भी देखता है। मुजिक संते संते वीडियो जैसे देखता है। आपके कहने का यह मतलब है के अनिया साँड़ देख सैनि, हैं यह सर। कैसे? आप genocide और इमेजन किजिए कि आप ड्रम बीट सुन रहे हों? लो, इमेजन किया है अपको क्या दिखाई दे रहा है? अब ड्रम बीट की आवाज सुना दे रही है पर मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है ये नॉर्मल कंडिशन में होता है लेकिन सिने से सिया मैं इंसा म्यूजिक के साथ चलो कुछ ना कुछ देख सकता है जैसे किसी इंसान को देख सकता है रंग देख सकता है या किसी में चीज को देख सकता है मतलब इस म्यूजिक के पीस को सुनकर तुमने ये खुन होते में देखा जी तो मुझे लगता है, कि आनिया जो म्यूजिक सुन के देख रही है, वो सच में है नहीं. वह उसे विजुलाइज कर रही है. जैसे हम लोग सर सपना देख थे हैं, बट सपने में जो देखते हैं, हम उसे वीजुलाइज करने लगते हैं, जबके वह ऐसा होता है. ईसर, नहीं सर्जु मैं देखरी हूए हुए हकीकत है जो मैं देखरी हूए भौह 드ढ़ावना है जैसे मैं टीवी पर किसी का मॉर्डर होते हुए दखוכणे हुए और दो अलग अलग मूजिक पे दो अलग अलग हून— एक पथर से हुँ रहा और एक क्रोबार से अन्या, दुसरे खुन के बारे में बता सकती है यह खुन कहा हुआ, उस खुन के आसपास क्या है, खुन ही कौन है, क्या कर रहा है आसपास पहाडी है एक आतमी नीच्छे गिरा हुआ है अपने अपको बचाने की कोशिश कर रहा है सर वो आगया, आगया सर, वो उसे मार रहा है क्रोपा इसे, सर लगातार वास दे जा रहा है ना, तियरा नहीं दिखा कुन दिखा ठीक है, हम इस केस की तैकिकात करेंगे सर मैंने ऐसे केस के बारे में तो नहीं सुने पर पुलवी, जिस सर से इतने सारे डिटेल, इस बच्ची ने हमें इस सब बताया है तो शक होता है कि कहीं सच तो नहीं कहां दिया सर मुझे कुछ याद आ रहा है, जैसे इस लड़की में बताया है ऐसा मैंने कहीं पर पढ़ा था सर, कहीं पर पत्थर से खून हुआ है तो विर एक काम कुरद है क्राइम राज से पता लगा हूं कि ऐसे दो कीसेज हुए एक हैं, ओके, सर सर, जैसे कि आपने बताया है, ठीक वैसा ही केस दो मेने पहले पोने में हुआ था उसे पत्थर से कुछल कर दमार दिया गया और सर, क्रोबार से मर्डर पनवेल में हुआ था, यही कोई चैमाई ने पहले तो उसकी फाइल लाई यह दून पोने केस था और यह पन्मेर माड़ केस के पाइए, पन्मेर ठीक है, थैंक्यों वेरी माड़, जा सलत्ते मैंने घूल होत्तु वे देखा है, आस-पास पेड़ है और एक टूटीवी बोट पीया है उस पक्तर से वहार पे बार किया जा रहा है जो पिश्वन देखा था ठीक वैसे ही सरी हे फोडो में मतलब जो अन्या ने बता है वो सब सच है कमाले साम, इन दोनों हाथों के बारे में अन्या ने म्यूजिक सुनकर आज विजुलाइस किया कि यह हाथ से तो छे महीने पहले और यह दूसरा तो दो महीने पहले हो चुका है यह कैसे हो सकता है जो लड़की इस क्राइम सीन पे थी भी नहीं उसने सब बच विजुले इस कैसे किया सिनिस्थिस्या के वज़े से मैं नहीं मान दी और बाइदे वे यह यह सिनिस्थिस्या है क्या वालिसे डिफाइंड करना थोड़ा मुश्किल है लेकिन मैं कोशिश करता हूँ आपको संझाने की देखे होता क्या है कि जब आप किसी खास चीज को सूंगते है तो उससे जुड़ी तमाम यादें आपके दिनाग में आने लगती है इसे कोई खास व्यक्ती कोई खास जगे सब कुछ यह समझे एक तरीके से यह गंध आपकी मेमरी को ट्रिगर करता है लेकिन इस सिर्फ सिनिस्थिशिया की कंडिशन में होता है इन केसिज में सुगंध की जगे मुझ रिखने ले लिया अब देखे अन्या में खास तरीके का मुजिक सुना उस मुजिक पीस में एक जगे एक खास किसम के इस्ट्रूमेट से उसे एक पेड की आदा है उसने एक पेड विजुलाइज किया और दूसरे इंस्ट्रूमेंट में उसे आदनी एक्जाटली बस मुझे लगता है खुनी ने इस खुन की घटना को इसी खास तरीके से म्यूजिक में कनवर्ट करने मतलब जब म्यूजिक बजे तो उस घटना से जुड़ूनी तमाम चीजे अमाम जगे मेमरी में ट्रिगर होने लगें लेकिन यह सब कुछ विजुलाइज वही कर सकता है जिसे इस सिनस्थिस्या की बिमारी हो और किसी में नहीं और यही उस और्फनिज की मेटरन ने भी बता है आप लोगों को यह सब कुछ अजीब नहीं लगता कि एस को सुलिजाना हमारा काम है तो साटा इस खुनि को भी यह सेनस्थिस्या की बिमारी हो. और उसे ने यह म्गुजिक रेकॉॉर्ड किया हो. क्योंकि मॉर्डर और क्राइम सीन में वह ही जानता था लेकिन पता कि इसे चले गा कि यह म्गुजिक कमपोز करके किसने अप्लोड किया होगा और उसे ढूंडेंगे किसे सर रडी इंटरनेट खोलो देखो इंटरनेट पास ये पर्टिकुलर म्यूजिक पीसे जो दोनों केस में हैं वो कहीं पर है क्या सर, सर मिल गया, सर दोनों ट्यून एक ही गाने का हिस्सा है एक इंडी रॉक गुर्प ने मना है लेकर आओ इस इंडी रॉक बैंड वा लोग को या आप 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 ओके आप लोग अपनी इंवेस्टिकेशन करते रहिए मैं कुछ दूसरे काम से आती हूँ आनिया मेरा नाम शीतल है मुझे आपसे कुछ बाते करने थी क्या हम बात कर सकते हैं आनिया देखो आनिया आप प्रॉमिस जादा वक नहीं लोगी सिर्फ पाच मिनट्ट यह कुछ बोल के ने रही है मैं वो बहुत तरी हुई है उस इंसिडेंट ने उसकी दिमाग पर बहुत असर छोड़ा है उसे नॉर्मल होने में थोड़ा फक चाहिए हुग हम ओकी ए मुझे अनिया के बारे में यह कुछ लोगों से बात एक लिग करनी है आप पॉसिबल है या मुझीड ट्यून से खून मारे मुझी इस को प्सक्राइज बिल्श है समझें Chinese कर पीस को सुन कर एक मुझी कूप यह खुपा अन副 सब्सक्राइब रहिगां तो यह कि यह थी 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 नहीं वाइद ने बहुत तृदे लिग इभेखे सिर! यह देखे सर! सरी एट आपने पसंदा-पता इसमें इमने बाउनलोड करके अपने अपने गाने में डाल दिया किस ने अपलोड की थी इक उनिस साइपन? सरी तो गुमनाम है एडूणिमस एडूणिमस हम इस एडूणिमस को भूब्ना है में, यह हमारा स्टाफ में है, यह ह् पुजा यह रमेश यह आर्थी है इन्जिО में चाम कृती है लेकिन नकसर हमारे और्पेनेच में आती है आपसे कुछ बाते करने ते अच्छली आन्या के वाने कैसा अन्या बढ़ी ही अजीब लड़की हैं वो यह कब आंप यही पिछमन से ही दिगें अलग अलग जोगों ने आडप्ट किया अपता ही क्यों कुछ दिण सुदिन रखने कभार पॉभार यहाँ चोड़ दिया क्यों पुई बज़ा उसके बुरे बढ़ता हो की वज़े से उसके वक्त बेग जगडा करने की वज़े से बात-बात में वाइलेंट हो जाती थी पस यह अदत बश्पनी से थी या बाक वास पर रहा तु अन्या इसी में मैडम इस सब गलब बोल रहा है नाम सच में यहां अक अजीब बढ़ताव कर देती है अजीब बढ़ताव नहीं मैम यू समझ नीजी अगर आन्या को किछी नो क्राउस किया तो उसके साथ दुरगाचना होना तय है अभी पिछले मैंने और्फरेश के बच्चों के साथ क्या हुआ यार नहीं है क्या बखवात कर रहे हो क्या हु हो गया था उसी दिन उसका जगड़ा अन्या के साथ हुआ था अच्छा तो तुम्हारा कहने का मतलब है कि वो अन्या में किया तो समझ कर बात करो नमेश बहुती गंभी आरूप लगा रहे है अन्या पर तुम्से अन्या को आउस्पनित से दो फैमिलीज ने अडॉप्ट क लेकिन उसे वापिस कर दिया इसके पीछे कोई तो बज़गी शायद अन्या में ही कोई खामी हो कोई कलती हो अन्या के बारे में एसी कोई फाइल है जिसमें उसमें सारी टीटेल्स हो क्या मैं उसे देख सकती हूँ या शेया यह लेचिये थैंक्यू अब थैंक्यू मेट्रिन, लेकिन मुझे अभी इसके निकलना होगा, क्या मैं आपको यह फाइल फिर जे बाद प्रपिस कोर दो चलेगा? जी हलो? मुझे जिन-जिन लोगों को सिलिस्तिस्या है ना? उन्हें एक्ते लोगों से मिलना है और कुछ जानना है उनके बारे में इन तीनों लोगों को सिलिस्तिस्या है एक मिनिट, आपको कुछ दिखाना चाहती हूँ मैं उनके लिचादा अब आब बताईए आपने इस त्यून को सुनके क्या विजुलाइज के? मैरम, मैंने एक बहुत बड़ा गास का मैदान देखा जहां पे गाये घास खा रही थी और सूरत साफ दिख रहा था मैंने एक नदी देखी, वाँ, नाओ थी और मैंने देखा महाँ पे कुछ लोग आगजिला के बैठे होए थे इंट्रेस्टिंग, चलिए, आखिर में आप बताईए, आपने या देखा? शहर, शहर देखा मैंना, एक भेड़ बाड़ वाला हिलाका और उची-उची विल्डिंग यह थी और उसके ओपर विज्यापानों के लाइट्स लगें लिए इंट्रेस्टिंग, थ्री डिफ्रें इंट्रेस्टिंग, अच्छा है, आपने देख भी लिया और खुद अपने कानों से सुन भी लिया, तीन लोग जिने सिनस्थीजिया हैं, उन्हें वही टून सुनी, लेकिन तीन अलग विजुल्स देखी और अन्या ने इसी मूजिक को यह पे, खुन होते हो देखा हैं, अन्या वे यह बत्व होते हैं, इंक्सी दूने को इस मूजिक तुन को खुन के इंटर्परेट करें। कौन? खुद खुनी और वो खुनी और कोई नहीं है… अन्या एंट्रुब ऑन्या है, अन्या. और फिनिश गई था और वहाँ जाकर पता चला कि आन्या को दो फैमिलीज ने अडॉप्ट किया था लेकिन बस कुछी दिनों बाद उन दोनों फैमिलीज ने आन्या को वापिस ऑर्फिनिश चोड़ दिया और वो दो लोग वही थे जिसका मुर्डर हुआ जिसने अन्या को अटॉप्ट किया मैंने अन्या को अरेस्स कर दिया है और उसे बाल अदालत में पेश करने की तयारी करती है बिना हमें बताए बिना हमसे पूछे आपने अन्या को अरेस्स किया आपको बताने की जरूद भी नहीं है, वो खुनी है और उसे सजा जरूर मिलेगी। आपने वो क्राइम सीन के फोटो और पोस्मोडर्न रिपोर्ट देखी? अपकोस देखिये, तो? शाएद ठीक से ने देखिया आपने, ने तो एक बेगुना को अरस्त महीं करती। खुनी ने बहुत तातक लगा ये खुन करने में, एक 15 साल की बच्ची इतनी बेहरेमी से दोलोगों का खुन नहीं कर सकती। आप लोग उस लड़की को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। शितन्जी आनिया बेगुना हैं। और हम किसी भी बेगुना को सजा नहीं देती। आनिया खुनी है और उसे सजा में लेगी और मैंने उसे अरेस्ट कर दिया। ये मेरा डिसिशन है और ये फाइनल डिसिशन है। आप लोग बस बत बर्बाद कर रहे थे। और हाव ऐसे भी मीडिया को इस केस के बार में बात करनी है। आप लोग प्लीज मीडिया को बदा दीजेगा कि ये केस सॉल फो चुका है। अब केस आपने सॉल भी किया है तो आप ही बता दीजिए। हमें क्यों कह रहे ही बताने के लिए। आप इसे मेरी चेताबनी समझ लीजे या फिर उम्मीद करती हूँ कि आगे से आप मेरी सारी बाते मानेंगे। आप लोग को जानकर बहुत खुशी होगी कि ये केस सॉल भू चुका है। मैम कौन है खुनी? खुनी एक 16 साल के लड़की है जिसका नाम आन्या है। काफी समय तक वो हम सबको बेवकू बनाकर आजाद घुम रहे थी। लेकिन मैंने उसकी असलियर पकट ली। मैम ये केस तो काफी पुराना है ना? जी हाँ ये केस काफी पुराना था। इन फैक काफी समय तक क्राइम ब्रांश के थंडे बस्ते में पड़ा था। लेकिन CID ने जैसे टेक ओवर कर लिया। जोवीज घंटे में केस ओट। तो मैम आप भी CID टीम का हिस्सा है। जी हाँ, मैंने अभी-भी CID टीम जोइन किया है। आज ये सुपरवाइजर। और जोइन करते ही एक दिन में केस सॉल्व होगा। अगर ये केस काफी समय से थंडे बस्ते भी था। तो CID में पहले क्यों नहीं टेक ओम किया इस पर। क्योंकि इस टीम में पहले मैं नहीं थी ना इसलिए। मगर मैम और लोग भी थे ना टीम में। जी हाँ, ये लोग पीछे 20 साल से हैं। और मामलोग की चार्ज करते रहते हैं। लेकिन क्या है ना वो कभी-कभी भावुक हो जाते हैं। और किसी भी केस में भावुक होना मतलब इंवेस्टिगेशन में रुकावट। इंवेस्टिगेशन के लिए सिर्फ लॉचिक ही ज़रूद है। जो मैंने यूज की और केस सॉल हो गया। एक मिनिट। मैं आप लोगों की गलत पहमी दूर करना क्याता हूं। फिलाल ये केस अब तक फॉल नहीं हुआ है। अभी तो बोला था केस सॉल हो गया। सर अभी इस केस में बचा ही क्या है। खुनी तो पकड़ा गया। जे नहीं। खुनी अभी पकड़ के बाहर है। मगर मैडम तो कह रही है कि खुनी वो लड़की है। ऐसा मैडम को लगता है। हमारे तहकीकात के इसाब से शायद वो लड़की बेगुना है। सर तो फिर असली खुनी कॉन है। इंविस्टिकेशन हो रही है। एक रही है। आप लोगों की हिंबत केसी हुई डिया के सामने मेरी इंसार्ट करनी की। आपका इबरताब रेकॉर्ड मेल या जाएगा। अब ट्रॉस्टिकेशन है। प्रिश्ट भी थे एकॉन्सीस। पूनी को पगड़ने में थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा क्योंकि शीतल कदम कदम पर दुकावट डालने की कोशिश करेगी ज़र अभीजित पहले ये बता लगाना पड़ेगा कि अन्या जिस वक खून हुआ उस वक कहां पड़े हमें एक तीम पुणी बेजने पड़ेगी पूरी तरह से तैकिकात करने के लिए और दूसरी टीप वैसे ही पनवेल में आप सब के जानकारी के लिए बस मैं यही बताना चाहूंगी कि अन्या को स्विस्थीजिया है और घून भी उसी ने किया है उसने हमें काफी समय तक अंधेरे में रखा लेकिन हमने उसे अब पकड़ लिया है और बहुत जद उसे जुविनाल पोर्ट में पेश करने की तैयारी की है तेज़ फेबरुवारी को शाम के चार और साथ बज़े के बीच अन्या का पर थी जोड़ी बचे शाम को बहर निकलते हैं किलने के लिए और 9 बज़े तक अंदर आ जाते हैं तो चुझा अन्या और्पनेज में थी आपनेज में थी या बहर नहीं गई ती यह आप इसने इनके सब कैसे थे सबती है इसने कह सकती हूँ, क्योंकि मेरे इजाज़त के बिना कोई भी बच्चा बहार नहीं जा सकता मगर कभी-कभी अन्या कई-कई घंटों के लिए और्फनेश ते गायब रहती थी वो भी तो बताओ इनको साइफ ये जूट बोल रहा है क्योंकि ये अन्या से जलता है इनके लिए जिलाव क्यों? शरी अवर्फनेश लड़कों कुमारता पिता था अन्या ने कम देन की थी इस्ति लाव अज़ प्रस्पेंड भी वा था तब सही अन्या से नफरत करता था एक बात बताँ अन्या को मुजिक पीस इनके लिए किसमे काया था तर्स्त्रे राफ वा अ सया सर अन्या को मुजिक बौट पनता बहुत बार मेंनेरों से अलग अगला गाने सुन्ते वे देखे थे इसलिए मिन उसे वो म्यूजिक सुने दे डिया अब मुझे क्या पता था इस नमड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी वैसे आप लोगों इसे कोई म्यूजिक इस्टुमेंट बजाना जानता है सर, में पियानो बजाती है सर, मैं भी पियानो बजाती है अच्छा एक बात बताईए इस दिन पुना में खून वा तो उस दिन आप लोगों थे हम तब कुछ बच्चों को लेकर पुना गये थे तो आप लोग उस दिन पुना में ही थे क्या था पुना थे? वहाँ पर एक इवेंट है इसलिए सर, ये सारे के सारे शरीफ होने का नाटक कर रहे है काम करते हैं, इन सब के कंप्यूटर्स चेक करो देखो, क्या किसी ने वो म्यूजिक का पीज बनाया और अपलोड किया है क्योंकि जिसने भी ये म्यूजिक पीज बना कर अपलोड किया है ना वही खुनी हो सकता है ये लड़की ये यहाँ पर दो मही ने पहले आई थी? हाँ ना, ये दो मही ने पहले एक एंजियो ने इवेंट और अर्गनाईज कर वाया था तो उसी इवेंट में डांस करने आई थी इसने बहुर अच्छा डांस किया था सर और उसी दिन यहां असपास एक खुन भी वा था खुन तो हुआ था सर लेकिन जिस जगह पे खुन हुआ था वो यहां से लगभग एक घंटे के दूरी पे है और यह इवेंट उस दिन कितने बजे शुरू हुआ था पांच बजे शुरू हुआ था और रात करीब आट बजे खतम हुआ था सर अच्छा आप लोग को याद है यह लड़की पूरा समय इवेंट पे थी या कुछ समय के लिए गायब भी हुए थी यह लड़की छे बजे स्टेज पे आई थी और इवेंट खतम होने तक स्टेज पे ही थी तर मेरिकल रिपोर्ट केस आप से फून थीन से शे बजे के बीची हुआ है यह लेगो यह वो जगह जहां पे खून वाता और यह जगे पे इवेंट था यहां से यहां पॉस्टे में कम से कम एक घंटा लगता है ज़र हो सकता है अन्या दपैर को यह निकल गई हो पून करके फिर उसने इवेंट जॉइं कर लिया हरे नहीं नहीं माम ऐसा कुछ भी नहीं है अच्छी इवेंट शुरू होने से पहले आफटर्नून में रहरसल थी और वो लड़की वहां पर चार बजे तक थी इसके बाद पांच बजे से बैक स्टेज पर सारे स्टोड़ेंट इखठा होने शुरू हो गए थी चार बजे रहरसल पे थी वो जी पांच बजे बैक अचेसे के आफ ने काँ के छे बजे वो स्टेज पे ती अगर ऐसा है तो अन्या के सकर सकती है अगर अगर खुण अन्या नहीं किया तो फिर कुन किया किसने है सारे जिपोर्स और एविडेंस को सठी करने के बाद मुझे लगता है कि अन्या निर्दोष 요र्ड़ेंग है है कुए आपको कई अबजेक्शन है रिकिन सर उसे पूने मुर्डर के ऐसके रिविडेंस मों पन्रे मुर्डर केसे में निर्दोष साबद करने के लिए कोई कि जब खूल हुआ तब अन्या पन्वेल में ती देखिए एविदेंस और विद्मेस के आभाव में यह केस डिश्मिश कर दिया जाता है अन्या को प्लीज छोड़ दिया लिए अधानुकी क्या बता चला है अब बस बस अमर्ज लो इस केस की चावी मिल गए और शीतल ने दिमस्ट्रेट करके बताया था कि सिनेस्थिस्या के दो अलग अलग मरीज एक ही जैसा म्यूजिक सुन्दे के बाद अलग अलग तरीके से इंतरप्रेट करते हैं तो बस मैंने अप सिस्या के यह पेशेंट है एक जैसा म्यूजिक सुन्ने के बाद भी एक जैसा रियक्ट करते हैं यहो किसे सकता है सर हो सकता है पूरवी अगर डो मरीजों के बीच में खून का रिष्टा हो तो हो सकता है पस शीतल ने जो बताया वो भी सही था लेकिन पूरी तरह ऐसा सच कुछ रेर केसेज में ऐसा भी होता है जासा मेरे दोस्ते बता है हाँ बगर दोनों प्रीज एक ही परिवार के हो तो चाचा थाओ या भाई भी हो सकते है ने ने इम्मीडियट फैमिली मेंबर ही होना चाहिए जैसे मापाप भाई बेहन वह क्यों ऐसा इस ने अफ्रेडी क्योंकि एक जेनिटिक बेमारी है पस मैंने मेडिकल जनल में से कुछ अर्टिकल्स निकाले है अई आपको देखाता हूं और भी कोई है जो अन्या जैसे उन दोनों ट्यूज के उपर वैसा ही विजुल देखता है जो अन्या देखती है मैं आप लोगों का इसे शुक्रियादा करूँ आप लोगोंने मुझे जेल जाने से बचा लिया हमने सिर्फ वही किया जो हमारी जूटी है, गुनेगारों को सलाकों के पीछे और बेगुनाहों को अजादी पर गुनेगार है कौन? तुम्हारा कोई रिष्टिता है मेरा फैमिली मेंबर? पालया, जो कि जिस तरह के विजवल्स तुमे आ रहे हैं उस तरह के विजवल्स उसी को आ सकते हैं इसके साथ तुम्हारा खून कना रिष्टा हो और उसी नहीं यह तरह के बृषिक बना है आई सम्, मेरा फैमिली मेंबर कैसे हो सप्ना determ slash? मैं तुम आनाथ हो ला है? है कोई जिससे तुम नहीं जानते? मैं तो जानना भी नहीं चाहती है बच्पन से मेरा सपना था कि मेरे फरिवार वाले हाएंगे और मुझे अपना के लिए के जाएंगे हम खुशी-खुशी ताथ रहेंगे अब आप लोग बोड़े हो, वो कोई खुणी है हम तुम्हें बस वही बता रहे हैं जो हकीकत है सर यह आनिया के नाम का पैकेज आया दरवाजे को बहर रखा था वेन्टरै पंकाच मुझे खर दिखाए देगा बहुत बिजली खर अगरी है कोई और खर के अंदर फाग रही है और और जूना भी है वाँ कोई सौरत के तीछे क्रोबार लेके भाग रहा है बाग रहा है वह उसे क्रोबार से बाग रहा है की सौरत को मार रहा है बदा नहीं पर इसके ता एक नोट नहीं आनियत यह तुम्हारा फ्यूचर इसमें जो हुआ है ठीक तुम्हारे साथ बहते ही हो और इसे कुई नहीं अख सकता इस म्यूजिक के साथ से जो आनिय ने देखा कोई उस औरत को मारने वाला है और एक घर है घर के सामने इक पिजली कड़क रही है और जूला है और सब्कुनी ने खूं करता है और फिर म्यूजिक बनाता है पहले खुनी मॉर्डर प्लान करता है, फिर म्यूजिक बनाता है, और फिर म्यूजिक के हिसाब से खुन करता है, मुझे, मुझे बढ़ना नहीं, जिस मुझे बचा लो अनिया कभराओ मत, तो मैं कुछ नहीं होगा, हम लोग हैं ना तुमारे साथ, सबसे पहले इस खुनी को डूड़ना होगा, किसी भी हाल में, अगर खुनी अनिया के परिवार वालों में से कोई है, तो उसे डूंडेंगे किसे अनिया करना पड़ेगा कि 16 साल पहले अनिया को अफनेज में लेके को ना है था, शायद उसे पता हो, अनिया के परिवार के बारे में, आपको कुछ याद है कौन था वो, जो आनिया को चोड़ गया था, नहीं याद तू भी है, 16 साल पहले कोई उसे बाहर चोड़कर चला शीतल जी का फोन, वीडियो कॉल कर ली है, हलो, मैंने बस यही पताने के लिए आपको फोन क्या, कि वो लड़की खोनी है, वक्त बर्बाद मत कीजिए और प्लीज उसे गिरिफतार कर दीजिए, शीतल जी, कोट ने पैसला सुना दिया है, और कोट का पैसला क्या है, वो आप लोग दलत हैं, और आपको यह बात पार ली में चाहिए, शीतल जी, इस वक्त आप कहा पर है, मैं इस वक्त अपने घर के बाहर हूँ, और का रहू हूँ, आपकी जान को खत्रा है, आप पात कर रहे हैं, मेरी जान को खत्रा है, मुझे कौन मारेगा, देखे शीतल जी, उनी ने आपको मारने के लिए मुजिक कंपोस किया है, जिसे उसने हमें भेजा है, और उस मुजिक के हिसाब से आपके खर के लोकेशन, क्या बच्चों जिसी बाते कर रहे हैं, आप ओफिसर, मुझे डराने के लिए आप सब करे ना, और प्लीज मैं डरने वाली नहीं, और जिसे लिए क्यारे क्योंके मैं आपके किस के खिलाफ होता है, खीटर जी, इसके बारे में बादे भी बाद कर सकते हैं, मेरी बाद ध्यान से सुनिए, आप अभी इमिजेटली खर के अंदर जाहिए, खीड की दर्वाजी सब अंदर से बंद कीजिए, और जब तक हम लोग आपके किसी के लिए तर्वाजा मत पोलिएगा, मैं आपको बाद में समझाता हूँ, अभी मैंने आपस जो कहा हो कीजिए, प्लीज चल्दी प्लीज अंदर जिएग्स झाल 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 कर दो होो जो जो ahh गाल कर दो झाल कौन हो तूम? और मुझ में हमला क्यों कर रहा हु तूम? तूम जाते देज का नदिजा क्या होगा? आयमकाब तूम कामूं से घुदूर ने भाग सते हैं कौन हो तूम? सिद्ध जाते है? आमोगे, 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 पुछा आरते तूम? सर, मैं अभी पियानों बजाती है शितल जी, हमने आपसे पहले कहा था, आन्या खोनी नहीं है मुझे आप लोगों की बात समझनी चाहिए थी मैं अपने तरीके से इंवेसिगेशन करी थी और आप, आप अपने तरीके से हम तोनों अपनी ड्यूटी कर रहे थे, आपसल, लेकिन ट्रस्ट में मेरे गड़ी में पहली पर ऐसा हुआ है कि मेरा जज्ज्मन गलत निकला ओ, ठीक है, आपके इससार पर चोट लगिए नो, ना मोगे प्रड़ी, आमिलेंस को फूंट कर चल्दी रोष्ट पर चल्द शीतल जी पर हमला क्यों किया तुम्हे? अपनी पेटी को बचाने के लिए कौनसी पेटी को बचाने? आन्या को आन्या मेरी पेटी है शीतल उसको जेल भेजने पर तोली थी इसलिए मैं उसको सबख सिखाना चाहती थी अखोंट्यू किया? 17 साल पहले जिप मैं प्रेग्णन्ट थी मेरी पती मुझे में छोड़ दिये क्योंकि मैं दिमागी तोर से बिमार थी वहां मैं 15 साल रही मगर… मगर क्या? मगर मेरे पती ने मेरी ममता का गला गोड़ दिया क्या से? आनिया वहां पैदा हुई पर… उसे मुझे चीन लिया गया 15 साल बात जब मैं बाहर आई तो मुझे पता चला कि मेरे पती मर चुके है पर आनिया कहा है मुझे कुछ पता नहीं था वो जन्ता भी है या नहीं यह भी मैं नहीं जानती थी मैं कही ऑरफेनेच में जूलने की कोशिश की उसे पर वो कही नहीं मिली आनिया के बारे में के रहे में केसे पता चला तुन्हीं? चे महीने पहले जब मैं इस ऑर्फेनेच में आय, तो मुझे आन्या की केस वाइल मिली मुझे पता चला कि आनिया को दो लोगों ने अडॉप्ट किया और फिर उसे वापस छोड़ दिया पर जैसे ही मुझे पता चला कि आनिया को सिनिस्थेशिया है और वो सब कुछ देख सकती है जो मैंने म्यूजिक पे प्लाइन किया था तो मुझे रेलाइस हो गया कि अनिया मेरी बेटी है इसलिए मैंने उन दोनों को मार दिया मुझे उन लोगों से नफलते जो अनाथ बच्चों का डॉप करते हैं और फिर वापस उनी छोड़ देते हैं मैं अनिया को मिल कर सब कुछ बता देना चाहती थी लेकिन आप लोगों की तहकीकात की वज़े से मैं रोग कई क्योंकि मुझे लगा कि आप लोगों अनिया पे शक करेंगे इसलिए मैंने लेटर भेज कर आप लोगों का ध्यान तूसरी तरफ मौने की कोशिश की लेकिन आप लोगों ने मेरे प्लैन को चौपट कर दिया इस बेटी को पाने के लिए तुमने दो लोगों को चान से मार दिया अब सिंदगी बर उस बेटी से दूर रहना पड़ेगा तुम्हें सलाखों के पीछे काल कोठी में कर दो कर दो